Hello friends, welcome back to my channel the taste of India. तो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही टेस्टी, बहुत ही चटपटे और साथ ही साथ हेल्दी से sandwich ki recipe. ये sandwich आपको बहुत पसंद आएँगे और ख़ास करके ये बच्चों को बहुत पसंद आने वाले हैं। वेज sandwich आज हम बनाएँगे और फ्रेंड्स, आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको कौन से वाले sandwich पसंद है। तो ये बिल्कुल सिंपल सी रेसिपी है, तो चलिए देख लेते हैं टेस्टी से और सिंपल से ये sandwich आखिर बनेंगे कैसे। जैसे कि मैंने बताया, ये बहुत ही सिंपल है, आप इसे फटाफट से घर पे बना के तैयार कर सकते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले मैंने बड़े से बाउल के अंदर डाल दिए हैं बॉईल किए हुए आलू। हल्के से मैंने इसे मैश भी कर लिया था। अब मैंने बताया वेजिटेबल बना रहे हैं तो इसके अंदर डाल देंगे वेजिटेबल, अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिएगा। बारीक कटी पत्ता गोभी डाल दी है, बारीक कटी प्याज डाल दी है, बारीक कटी हरी मिर्च और शिमला मिर्च डाल दी है और फिर मैंने बारीक कटी इसमें टमाटर डाल दिए हैं। वेजिटेबल कम ज़्यादा कर सकते हैं, जो अच्छी लगे वो डाल सकते हैं, इसमें से कुछ अच्छा नहीं तो आप स्किप कर सकते हैं। फिर इसमें डालेंगे काला नमक आधा छोटा चम्मच, वाइट नमक आधा छोटा चम्मच, भुना जीरा पाउडर आधा छोटा चम्मच, लाल मिर्च पाउडर आधा छोटा चम्मच, चाट मसाला डाला है आधा छोटा चम्मच, नींबू का रस ज़रूर ऐड कीजिएगा, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आने वाला है। अच्छे से इसे इस तरह से मिक्स कर लेंगे। चम्मच से मुझसे नहीं हो रहा था तो मैंने हाथ से ही कर लिया है। अच्छे से हाथ धो के मैंने इस तरह से मिक्स किया है ताकि सारा मसाला अच्छे से एडजस्ट हो जाए। अब मैंने ब्रेड को अच्छे से इस पर ग्रीन वाली चटनी लगा दी है और फिर जो मसाला बनाया है वो लगा देंगे। अब फ्रेंड्स, जैसे कि ब्रेड की किनारियाँ मैंने हटाई नहीं है, आप चाहे तो हटा सकते हैं, मुझे ऐसे ही पसंद है तो मैंने इसकी किनारियाँ बिल्कुल भी नहीं हटाई है ब्राउन वाली। अच्छे से मैंने इस पर खूब सारा मसाला लगा दिया है, ऊपर से टमाटर इस तरह से राउंड में कटे हुए मैंने रख दिए हैं, प्याज रख दिए हैं। प्याज आप नहीं खाते तो बिल्कुल ही आप इसे स्किप कर सकते हैं। और फिर मैंने इस पर केचप लगा दिया है दूसरी वाली ब्रेड पे। आप चाहे तो इस पर ककड़ी भी लगा सकते हैं, जो पसंद हो आप वो एडजस्ट कर सकते हैं। ऊपर से आप मसाला भी और डाल सकते हैं। अच्छे से इसे बंद करेंगे। अब मैंने sandwich मेकर में इस तरह से बनाया है, आपको आगे मैं तवे पे भी बना के बताऊंगी कि बहुत ही आसानी से, अगर आपके पास sandwich मेकर नहीं हो तो घर पे तवे पे भी आप बहुत ही आसानी से इसे बना सकते हैं। अच्छे से मैंने इस पर ऑयल, घी, बटर जो चाहे आप लगा के इसे बना सकते हैं। मैंने इस पर घी लगा के इस तरह से बनाया है, इसे बंद कर दिया है। दोनों तरफ से बहुत ही अच्छे से सेक लेंगे मीडियम टू लो फ्लेम पे। अब आप देख सकते हैं बहुत ही प्यारी सी इसकी डिज़ाइन भी बन चुकी है और बहुत ही प्यारा कलर आया है और कुरकुरा सा ये सिक के तैयार हो चुका है। अब मैंने इसे निकाल लिया है। अब आप चाहे जिसके साथ इसे सर्व कर सकते हैं, हरी चटनी हो, केचप हो, चाहे तो आप इस तरह से टमाटर वगैरह भी रख सकते हैं। मुझे पर्सनली ये बहुत पसंद है।
तो मैं कट करके दिखाती हूँ, बहुत ही आसानी से कट रहा है और अंदर जो मसाला है बहुत ही अच्छे से इसमें सेट हुआ है। लग रहा है ना बिल्कुल रेस्टोरेंट जैसा। तो आपको इसकी रेसिपी कैसी लगी ये मुझे कमेंट ज़रूर कीजिएगा। और अगर आपके पास sandwich मेकर नहीं हो तो तवे पे आप इस तरह से इसे सेक सकते हैं, बहुत ही आसानी से सेक जाता है, बिल्कुल भी मसाला इसका बाहर नहीं निकलता है। तो रेसिपी पसंद आई हो तो कमेंट कीजिएगा, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कीजिएगा। आप भी बना के इसे एंजॉय कीजिएगा, मैं एंजॉय करती हूँ। Thank you so much.